पूरे देश के अलग अलग राज्यों में किसान अपनी मांगों को लेकर जगह जगह धरना प्रदर्शन और अपनी मांगों के लिए अड़े हुए हैं। इसे लेकर सरकार पूरी सख्ती में है तो वही किसानों के साथ राजनीतिक दलों के नेता भी अपनी रोटियां सेकने में लगे हैं। इसी को लेकर चित्रकूट में भी अलग अलग जगहों गला मंडी, कसहाई रोड, पटेल चौक पर जोरदार प्रदर्शन किया गया। गला मंडी तिराहे पर समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष सहित किसान संगठनों ने जोरदार प्रदर्शन किया। इस बीच पुलिस से तीखी नोकझोंक भी हुई और मामला हाथापाई तक पहुंच गया। इसी मौके का फायदा उठाकर किसानों ने एक दल में देश के प्रधानमंत्री की शव यात्रा निकाली और मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे। इसी प्रकार भारतीय किसान यूनियन के किसानों ने भी गल्ला मंडी परिसर में शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन किया गया। भारतीय किसान यूनियन के नेता देवेंद्र सिंह ने कहा कि राजनीतिक दल केवल अपनी रोटियां सेकने का काम कर रहा है। हमारे किसान किसी राजनीतिक दल के साथ मंच नहीं साझा कर रहे और हमारा यूनियन लगातार शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन कर रहा है। और हाँ, किसानों को समस्या चित्रकूट मंडी में है। यहाँ मंडी में किसानों का धन 1200 से 1300 में धान खरीदा जा रहा है, जबकि सरकार ने इसका रेट 1800 कुछ का तय कर रखा है। बस इन्हीं सब समस्याओं को देख हम अपना प्रदर्शन कर रहे हैं।
ये देखिए, ऐसा है, कोई राजनीतिक दल प्रदर्शन कर रहा है तो वो अपनी रोटियां सेक रहा है। राजनीतिक दल तो ये भी है, राजनीतिक दल वो भी है। किसान संगठन कहीं भी किसी राजनीतिक दल से ना तो अपना समर्थन मांगा है, सिर्फ उन्होंने किसानों ने किसानों का आह्वान किया है।
दरअसल आज पूरे देश में किसान अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन किसानों की पीड़ा कोई सुनने वाला नहीं है। यहाँ तक कि सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने पुलिस को सख्त निर्देश दिए हैं कि कोई भी प्रदर्शनकारी अनावश्यक प्रदर्शन न करे और शांति भंग न करे। अगर ऐसा होता है तो सबके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और चित्रकूट में लगभग एक सैकड़ा से ज्यादा किसान और राजनीतिक दलों के नेताओं के ऊपर कार्यवाही की गई और पुलिस लाइन ले जाया गया। साथ ही पूरा मुख्यालय घंटों जाम की चपेट में रहा और वाहनों की कई लंबी किलोमीटर तक कतारें लगी। INBCN news के लिए चित्रकूट से संजय साहू की रिपोर्ट।